अभी जो शिक्षा मंत्री है वो चंद्रशेखर जी, वो तो प्रोफेसर है, अब तो कुछ बदलना चाहिए शिक्षा व्यवस्था।
ऐसा थोड़ी नहीं कि प्रोफेसर भ्रष्टाचारी नहीं होता है। भ्रष्टाचारी अगर आपके मन में आ जाएगा तो आप भी तो समाचार बेच के कमा सकते हैं। हम लोग को तो कितना धमकी आता है, लेकिन कहाँ बेचते हैं? हैं? देखिए, भ्रष्टाचार जिस आदमी के अंदर घुस जाए ना, शिक्षा विक्षा कुछ नहीं दिखता है। समाज सेवी और राष्ट्रवादी के इंसान के अंदर होता है।
यानी आपका कहने का मतलब है कि जो है शिक्षा मंत्री भी घोटालेबाज है।
नहीं रहता तो ये हालत रहता। फर्श देखिए ना वहाँ, देखिए ना यहाँ फर्श, ये हम खाए हैं, हम लगे
हाँ। वाह वाह, बहुत देखिए, ये देखिए,
सर, हम घर थोड़े नहीं लगे हैं। ये पाँच एम एम भी नहीं है, मट्टी दिख रहा है, पाँच एम एम का ढलाई तक नहीं है।
अभी भी जो है राम और रहीम भरोसे हैं। ये पत्रकार है मेरे साथ, स्वतंत्र पत्रकार हैं देश मीडिया के। सर, इस स्कूल में आपने विजिट किया, कैसा लगा? यहाँ पर तो जो है कि इसी यही सरकारी स्कूल है जिससे पढ़कर बच्चे आईएएस आईपीएस बनते हैं, लेकिन आज ये स्कूल जो है इस कगार में पहुँच चुका है, यहाँ बच्चे तक नहीं आ रहे हैं।
देखिए, सबसे पहली बात, बिहार विद्यालय जो भी सरकारी विद्यालय है, आज उनकी स्थिति इतनी दयनीय हो चुकी है। इस पे खुद में अपने आप से ग्लानि हम लोग को होता है कि हम लोग जाते क्यों हैं। शिक्षकों का अपमान करना, वो कहते हैं कि हमारा अपमान होता है, तो किसके कारण होता है? उनके कारण। अब बताइए, चार दिन से बच्चे भूखे हैं इस स्कूल में, कहाँ जाएंगे?
चार दिन से तो आप गलत बोल रहे हैं सर, सात दिन से सात।
हाँ चलिए, सात दिन से बच्चे भूखे हैं, शिक्षक नहीं है। अब बियाबान में ये बाद में स्कूल है, अगर कुछ अनहोनी होती है तो उनका जिम्मेदारी कौन लेगा? एक शिक्षिका है, अगर उन पे भी कुछ आँच आती है तो कौन जिम्मेदारी लेगा? हेड शिक्षक बिना सीएल लगाए या बिना कारणवश कोई आवेदन दिए यहाँ से लुप लापता हो जाते हैं और अभी तक अटेंडेंस नहीं बना किसी भी बच्चे का कि कितने उपस्थित थे। अगर सारे बच्चे आए, उपस्थित भी हुए, लेकिन किसी का अटेंडेंस नहीं बना, लेकिन MADM में जरूर सौ बच्चों का उपस्थिति बनता है लास्ट में। ठीक है, किसी भी स्कूल का डायरी चेक कीजिए।
उस शिक्षक के लिए आप क्या कहेंगे? जब स्कूल में जाया जाता है, पत्रकार जब जाते हैं, वो कहते हैं कि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर यानी शिक्षा पदाधिकारी से जो है आप परमिशन लेकर के आइए। उस मास्टर के मुंह में तमंचा है कि नहीं है, थप्पड़ है कि नहीं है?
देखिए, शिक्षा के मुंह पे जूता मारना है, मैं खुल के कहता हूं। और ऐसे शिक्षक अगर आप अपने ड्यूटी को करते हैं भली भांति तो कोई भी आप पे आँच नहीं लगाएगा। और अगर आपको ड्यूटी नहीं करना है तभी आप पे आँच लगता है, नहीं करना है तो आप त्यागपत्र दे दीजिए, अगर त्यागपत्र नहीं देना है तो अपना ड्यूटी पूरा कीजिए। ये अब बताइए, अगर कोई प्राइवेट काम करता है तो आठ घंटा ड्यूटी करता है ना, वो नहीं भागेगा। लेकिन सरकारी विद्यालय में चालीस हज़ार रुपया सैलरी उठाएंगे टीचर और दो घंटा आके सीएल का बहाना मार के निकल जाते हैं। किसका पैसा जा रहा है? बच्चों का भविष्य खतरे में। आज अगर बिहार इतना क्या बोलते हैं, इलिटरेसी, जो हमारा शिक्षा का स्तर गिरा है और बेरोजगारी इतनी चरम सीमा पर है, तो इन्हीं भ्रष्टाचारों के वजह से है। शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य हो गया, बिहार में सबसे ज़्यादा।
अरे साहब, हेड मास्टर को क्या जरूरत है, उसका बच्चा एपीएस में पढ़ता है, अररिया पब्लिक स्कूल में पटना में पढ़ता है, उनका बच्चा पढ़ेगा तब ना साहब।
हाँ हाँ हाँ, उनको चालीस हज़ार पचास हज़ार सैलरी मिल रहा है तो बच्चे प्राइवेट में ना पढ़ेंगे। एक गरीब आदमी जो टैक्स देते देते सरकार को परेशान है, उसके बच्चे इसी ना टूटे फूटे बिल्डिंग में पढ़ेंगे, कहाँ पढ़ेंगे?
कौन सा प्राइवेट स्कूल में उनके पिता के पास उतना हैसियत नहीं कि पढ़ाए, लेकिन सरकार जब पैसे देती है इनको, एक स्कूल पे महीना में सातों लाख रुपए खर्च किए जाते हैं, आप जोड़ लीजिए, लेकिन सात लाख रुपया बेकार हो जाता है सरकार का। यहाँ छः सात बच्चे उपस्थित हैं, आप वीडियो में देखे हैं ना, सात बच्चे उपस्थित हैं इस स्कूल में, और चार शिक्षक में एक शिक्षिका उपस्थित हैं और तीन हेडमास्टर को लगा के सब गोल है।
अच्छा, सात बच्चे थे, अभी हम लोग नहीं आते तो चालीस बच्चों का जो है अटेंडेंस बना दिया जाता।
यही तो गलत है ना, ये तो बनता ही है। मैं खुल के बोलता हूँ सबके सामने, MADM घपला बिहार में करोड़ों का होता है, महीने में लाखों का, सालों में अरबों का हो रहा है। MADM का सबसे बड़ा यही है कि बिहार में MADM बंद करे, नहीं तो ऐसे शिक्षक जो MADM के नाम पे घोटाला करते हैं या स्कूल नहीं आते हैं उनको बर्खास्त किया जाए। मैं बता दूं, बिहार में जो सरकारी विद्यालयों के जो शिक्षकों की संख्या में ना पैंतीस प्रतिशत शिक्षक सर कभी विद्यालय नहीं आते हैं, तो गिनती में यही सब है ना, ये मेरा आंकड़ा नहीं है, ये सरकारी रिसर्च का आंकड़ा है कि बिहार में जितने भी शिक्षक हैं पैंतीस प्रतिशत विद्यालय ही नहीं जाते हैं, तो आंकड़ा निकालिए, तो ऐसे ही शिक्षकों की गिनती उनमें आती है। और यही है ना बिहार शिक्षा को बिगाड़ने का काम।
और यही कारण है मित्रों कि जब गूगल में गूगल बाबा का आप जो है सहारा लेंगे और वहाँ सर्च करेंगे कि इंडिया का सबसे अशिक्षित राज्य कौन सा है, कौन सा नाम आता है श्रेणी में सर?
देखिए, सबसे अगर ऊपर का लिटरेसी का बात करें, देखिए बिहार पिछड़ा में भी सब ज़्यादा है, शिक्षा स्तर भले ही लिखावट में कि थोड़ी ऊपर गई है, लेकिन वह बस लेखनी में है। लेकिन अगर देखिए तो वास्तविकता यही है कि बिहार जैसा पिछड़ा और अशिक्षा और स्वास्थ्य में कमज़ोर कोई राज्य नहीं है। और भ्रष्टाचार की तो बात ही नहीं है, सिक्कों का दो पहलू होता है तो बिहार दूसरा आता है, दूसरा भ्रष्टाचार पहला आता है।
नीतीश जी तो चीख चीख कर बोलते हैं कि शिक्षा व्यवस्था जो है सही होगा।
देखिए, बिहार की सरकारी नीतियाँ, शिक्षा नीतियाँ अभी इतनी लूली लंगड़ी हो चुकी है या पैरालाइज्ड हो गया है कि क्या, लेकिन क्या कहें उस बात पे, उसका जीता जागता सबूत यही है। मैं थोड़ी ना कह रहा हूँ, लूली लंगड़ी नहीं होती तो आज इस स्कूल का ये हालत नहीं होता, शिक्षक तीन गोल नहीं होते।
स्कूल में आने के लिए कोई भी मुख्य जो है सड़क नहीं है या रास्ता नहीं है।
अब लूली अंधी सरकार को क्या पता कि कहाँ स्कूल बना दें, कहाँ स्कूल होना चाहिए, कहाँ सड़क है, कहाँ बांध है। अब बच्चे को सांप काटेगा कि कछुआ खाएगा, हैं। अब देखिए यहाँ से चारों तरफ निकलिए, खेत खलिहान ही है, रोड जाने के लिए सौ मीटर आपको पैदल चलना पड़ेगा, बरसात में इतना पानी रहता है इस स्कूल आने के लिए। ये सिर्फ इशारा जाता है कि शिक्षा व्यवस्था कितनी मजबूत है, कितने शिक्षित नेता हैं देश में, कितने शिक्षित प्रभारी और ईमानदारी हैं, जिसके कारण बिहार के विद्यालयों की हालत।
अभी जो शिक्षा मंत्री है वो चंद्रशेखर जी, वो तो प्रोफेसर है, अब तो कुछ बदलना चाहिए शिक्षा व्यवस्था।
ऐसा थोड़ी नहीं कि प्रोफेसर भ्रष्टाचारी नहीं होता है। भ्रष्टाचारी अगर आपके मन में आ जाएगा तो आप भी तो समाचार बेच के कमा सकते हैं। हम लोगों को तो कितना धमकी आता है, लेकिन कहाँ बेचते हैं, हैं? देखिए, भ्रष्टाचार जिस आदमी के अंदर घुस जाए ना, शिक्षा विक्षा कुछ नहीं दिखता है, समाज सेवी और राष्ट्रवादी के इंसान के अंदर होता है,
यानी आपका कहने का मतलब है कि जो है शिक्षा मंत्री भी घोटालेबाज है।
नहीं रहता तो ये हालत रहता। फर्श देखिए ना, वहाँ देखिए ना, यहाँ फर्श ये हम खाए हैं, हम लगे
हाँ, वाह वाह, बहुत देखिए, ये देखिए,
सर, हम घर थोड़ी नहीं लगे हैं। ये पाँच एम एम भी नहीं है, मट्टी दिख रहा है, पाँच एम एम का ढलाई तक नहीं है।
आइए थोड़ा सा जो है अंदर का थोड़ा दृश्य दिखा देते हैं। ये देखिए, ये देखिए सर, ये क्या बना हुआ है, ये क्या है, ये क्या बना हुआ है?